Hi guys, welcome back to my channel. आज हमारा shirdi में सेकेंड डे है। अब हम shirdi से जा रहे हैं सप्तशृंगी माता जी के दर्शन करने के लिए। सप्तशृंगी माता जी का मंदिर nashik से लगभग 60 किलोमीटर दूर है, जो कि बहुत ही ज़्यादा दूर पड़ जाता है। इसलिए हम shirdi से मॉर्निंग में ही नाश्ता करके निकल गए थे, क्योंकि मौसम भी सुबह-सुबह का बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। माता के मंदिर जाने के रास्ते में ही पहाड़ दिखना स्टार्ट हो चुका है। और मैं आपको बता दूं कि सप्तशृंगी माता जी का मंदिर बहुत ही ऊंचे पहाड़ों पे बना हुआ है। जो भी माता जी के मंदिर जाते होंगे उनको तो पता ही होगा कि माता जी का मंदिर कितनी ज़्यादा ऊंचाइयों पर है। हम जब भी shirdi आते हैं हम सप्तशृंगी माता जी के मंदिर ज़रूर जाते हैं। आप ये ऊंचे ऊंचे पहाड़ देख के ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वहाँ का मौसम कितना ज़्यादा अच्छा हो रहा होगा और पहाड़ देखने में कितने ज़्यादा प्यारे लग रहे होंगे। मंदिर जाने का टाइम इन पहाड़ों और रास्तों को देखने से कितनी जल्दी निकल गया पता ही नहीं चला। इतनी ठंडी ठंडी सी हवा चल रही थी यहाँ पर, ऐसा लग रहा था कि मैं गाड़ी से उतर कर वीडियो बनाऊँ, बट रास्ता बहुत ही ज़्यादा लंबा था क्योंकि हमें दर्शन करने के बाद nashik भी जाना था। सप्तशृंगी माता के मंदिर जाने के लिए रोड से लगभग पहाड़ों में 10 किलोमीटर ऊपर जाना पड़ता है। अब गाड़ी पहाड़ों पर जाना स्टार्ट कर चुकी है और हमें 10 किलोमीटर ऊपर जाना था। पहाड़ों पर जो रास्ते बने हुए होते हैं उसमें टर्न करने के लिए ज़्यादा जगह नहीं होता, इसलिए मुझे थोड़ा सा तो डर लगता ही है पहाड़ों पर जाने में। अब हम माता जी के मंदिर पहुंच गए और अभी हमें फ़र्स्ट टाइम ये पता चला कि माता के मंदिर जाने के लिए लिफ्ट स्टार्ट हो गई है और वो लिफ्ट पूरी ट्रेन के जैसे ही थी। मैं आपको बता भी नहीं सकती कि वो ट्रेन को देखने के बाद मुझे कितना ज़्यादा डर लग रहा था, क्योंकि मैं कभी ऊंचाई वाले झूले पर भी नहीं बैठती, मुझे बहुत ज़्यादा डर लगता है। वो ट्रेन जैसे जैसे नीचे आ रही थी वैसे वैसे मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा था, पता नहीं मैं कैसे जाऊंगी और कैसे उस पर वापस आऊँगी। और जो ट्रेन का जो रास्ता था वो पूरा स्ट्रेट था ऊपर की तरफ, और जब नीचे उतर रहा था तो पूरा नीचे की तरफ, उसमें बिल्कुल भी टर्न करने या कुछ करने का नहीं था। मैं शायद आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन ना कर पाऊँ क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा डर लगा था, इसलिए मेरा सोचना भी बंद हो चुका था कि मैं उस पर कैसे बैठूँगी।
इस लिफ्ट का प्राइस वन पर्सन का हंड्रेड रुपीज़ था। हंड्रेड रुपीज़ में ही आपको ऊपर तक लेके जाते हैं और फिर नीचे भी ला के छोड़ते हैं। प्राइस वाइज तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा था और जो लोग सीढ़ी से ऊपर नहीं चढ़ पाते उनके लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा बेस्ट ऑप्शन था। सॉरी, मैं बैठने के बाद का वीडियो नहीं बना पाई क्योंकि जैसे ही ट्रेन नीचे आया वैसे ही मैं बहुत ज़्यादा डर गई थी कि मुझे उस पर बैठना है। और ट्रस्ट मी, मैं माता जी का नाम लेके बैठी और वापस आते टाइम भी मैं माता जी का नाम ही ले रही थी कि पता नहीं मैं कैसे जा पाऊँगी। आप देख सकते हो ट्रेन नीचे आ रही है और वो ऊपर से नीचे पूरी स्ट्रेट है। मैं बहुत ज़्यादा डर गई थी, बहुत ही ज़्यादा। बट हम दो मिनट में ही ऊपर पहुंच चुके थे और अब हम आ चुके हैं माता जी के मंदिर में जस्ट सामने। यहाँ इतनी ज़्यादा भीड़ नहीं थी, लोग कंटिन्यू आगे बढ़ रहे थे। और माता जी को यहाँ पे सारी चीज़ें चढ़ रही थी, मीन्स आप जो भी प्रसाद और माता जी की चुन्नी वगैरह लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं। यहाँ माता जी तक पहुँच रही थी सारी चीज़ें। जब हम वापस जाने के लिए लिफ्ट का वेट करना स्टार्ट किए और लिफ्ट आ ही रही थी, वो जैसे जैसे ऊपर की तरफ आ रही थी वैसे वैसे मुझे वापस से डर लगना स्टार्ट हो रहा था और मैं अपने हस्बैंड को बोल रही थी कि हम सीढ़ी से ही वापस चलते हैं। बट उन्होंने बोला कि जैसे ही आए हैं वैसे ही आराम से वापस चले जाएंगे, कुछ नहीं होगा। आप खुद देखिए ट्रेन को ऊपर की तरफ आते हुए। और जिन जिन लोगों को डर लगता है प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि देखते हुए आप लोगों को डर लग रहा है कि नहीं लग रहा है। शायद आपको वीडियो में देखने से डर ना लगे, बट जब आप रियल पे देखेंगे और जिनको भी डर लगता है उनको सच में बहुत ज़्यादा ही डर लगेगा। वंस अगेन मैं बहुत ज़्यादा हिम्मत करके वापस से नीचे जाने के लिए ट्रेन पे माता जी का नाम लेके फिर से मैं बैठ गई। फिर से दो मिनट में हम नीचे पहुंच गए। और ये जब हम लिफ्ट के लिए जाते हैं ना तो वहाँ पे मॉल जैसा बना हुआ है। यहाँ पे बहुत सारे स्टॉल्स लगे हुए थे, चाहे वो शॉपिंग्स हो, बैग हो या फिर आपको माता जी का कुछ लेना है। और यहाँ पे फूड्स के भी बहुत सारे स्टॉल्स लगे हुए थे। यहाँ पे आपको हर प्रकार के फूड्स मिल जाएंगे। हम सिर्फ ब्रेकफास्ट करके निकले थे और दोपहर के तीन या चार बज चुके थे, इसलिए हमें बहुत ही ज़्यादा ज़ोरों की भूख लग गई थी। तो फ़िलहाल यही हमारा लंच था।
फिर जल्दी से ये ख़त्म करके हमें जाना था nashik, और nashik से जाना है हमें त्र्यंबकेश्वर। जिस तरह से nashik से सप्तशृंगी माता जी का मंदिर 60 किलोमीटर दूर है, उसी तरह nashik से त्र्यंबकेश्वर लगभग 40 किलोमीटर दूर है और दोनों ही अपोजिट साइड पे है, इसलिए और ज़्यादा टाइम लगने वाला था हमें। अब हमें 10 किलोमीटर पहाड़ों से नीचे जाना है। पहाड़ों पर जो हवा चल रही थी उसके कारण बार-बार मेरे कान बंद हो रहे थे और अपने आप ही खुल रहे थे। बहुत ही ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस होता है ये भी। आप लोग प्लीज़ बताना आज का vlog आपको कैसा लगा। अगर अच्छा लगा होगा तो please do like comment share to my YouTube channel which is Richesh Mehra. And please मुझे support कीजिएगा ताकि मैं बहुत ही अच्छे अच्छे व्लॉग्स आगे बना सकूं। ओके बाय गाइस, सब लोग अपना ख्याल रखना। कल के vlog में मिलते हैं। Thank you for watching.